अस्सलाम वालेकुम। आज का हमारा जो लेक्चर है वो चैप्टर टू पे बेस कर रहा है, उसका Introduction हम करेंगे। इस चैप्टर के दो पार्ट हैं, vectors एंड इक्विलिब्रियम। पहले पोर्शन में हम इन वेक्टर्स को डिस्कस करेंगे और इस चैप्टर के दूसरे पोर्शन में हम इक्विलिब्रियम को डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं वेक्टर्स से। तो पहला क्वेश्चन कि what is a vector? Vector है क्या चीज़? वेक्टर बेसिकली एक फिजिकल क्वांटिटी है, जिस तरह स्केलर जो है वो भी फिजिकल क्वांटिटी होती है। वेक्टर्स और स्केलर्स में फ़र्क सिर्फ डायरेक्शन का होता है। स्केलर में मैग्नीट्यूड होता है सिर्फ, जबकि वेक्टर में हम मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों चीज़ें डिस्कस करते हैं। स्केलर क्वांटिटीज़ वो हैं जिनमें सिर्फ हम मेजर कर सकें वैल्यूज़ को। फॉर एग्जांपल टेम्परेचर। टेम्परेचर जो है आपके पास, अगर मैं कहूँ कि 40 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है तो उसकी कोई डायरेक्शन नहीं है। इसी तरह हमारे पास मैस है कि कितनी एक चीज़ जो है वो जगह घेरती है। टाइम है, टाइम को डायरेक्शन की ज़रूरत नहीं होती। डिस्टेंस है, स्पीड है, एनर्जी है। लेकिन वेक्टर क्वांटिटीज़ में हमें मैग्नीट्यूड भी चाहिए होता है और डायरेक्शन की ज़रूरत भी पेश आती है। फॉर एग्जांपल डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट में आपको मैग्नीट्यूड अगर चाहिए, मैं कहूँगा कि फोर किलोमीटर और साथ डायरेक्शन ऐड कर दूंगा, towards east, towards north, towards west, तो वो क्या बन जाएगी? डायरेक्शन। तो डायरेक्शन प्लस मैग्नीट्यूड क्या बन जाएगा? वेक्टर। इसी तरह वेलोसिटी है कि 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से एक ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है टुवर्ड्स ईस्ट, टुवर्ड्स ईस्ट यानी कि डायरेक्शन है, तो ये आपके पास क्या बन जाएगी? वेलोसिटी। जबकि 40 किलोमीटर पर आवर क्या है? सिर्फ स्पीड है, मैग्नीट्यूड है। इसी तरह एक्सेलरेशन आ जाएगी, फोर्स है, वेट है, ये सारी के सारी वेक्टर क्वांटिटीज हैं। तो फिजिकल क्वांटिटीज क्या हैं जो इजीली मेजर कर सकें। फिजिकल क्वांटिटीज की आगे दो हम टाइप डिस्कस कर रहे हैं, एक स्केलर क्वांटिटी और एक वेक्टर क्वांटिटी। स्केलर क्वांटिटी में सिर्फ मैग्नीट्यूड चाहिए, जबकि वेक्टर क्वांटिटी में आपको मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन चाहिए। तो वेक्टर्स हम डिस्कस करते हैं। What is a vector? जैसा कि मैंने पहले कहा कि मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। वेक्टर जो है for example 35 metre is showing only magnitude, जबकि 35 मीटर के साथ अगर मैं डायरेक्शन साथ रिप्लेस कर दूं तो ये क्या बन जाएगा? Magnitude as well as direction. तो ये एक वेक्टर क्वांटिटी है और ये क्या है? एक स्केलर क्वांटिटी है, यानी कि ये डिस्टेंस है और ये क्या बन जाएगा? डिस्प्लेसमेंट।
वेक्टर को रिप्रेजेंट करने के हमारे पास दो तरीके होंगे, ठीक है, एक राइटिंग में आ जाएगा और एक ग्राफिकली आ जाएगा। सबसे पहले हम राइटिंग डिस्कस करते हैं कि जब राइटिंग कर रहे होंगे तो वेक्टर को हम कैसे लिखेंगे। सबसे पहले चीज़ जो है हमारे पास बुक राइटिंग, यानी कि computer writing. Microsoft Office Word है, पीपीटी फाइल्स हैं, पीडीएफ है, जितना भी आप कंप्यूटर पे अगर आप डाटा पुट करते हो तो उसके अंदर वेक्टर को कैसे लिखा जाएगा, तो उसका ये है रूल है कि आपने बुक्स के अंदर वेक्टर जो है वो बोल्ड फेस लेटर्स में राइट डाउन करना है। यानी कि ये आपके पास, ये देखें बुक्स जो है ये लाइट फेस है, जबकि एफ ए वी आपके पास क्या है, बोल्ड फेस है। हैंड रिटन में बोल्ड फेस बनाना ज़रा मुश्किल होता है, टाइम कंज्यूमिंग होता है, इसलिए हम सिर्फ कंप्यूटर राइटिंग में जो है वो बोल्ड फेस यूज़ करते हैं, हैंड राइटिंग में यूज़ नहीं करते। तो फिर हैंड राइटिंग में हम कैसे यूज़ करते हैं? उसका आंसर ये है कि अगर हैंड राइटिंग में अगर आपने यूज़ करने हैं वेक्टर्स, तो उसके लिए आपको लेटर के ऊपर we put an arrow head over the letter. कैसे? एफ है आपके पास, ठीक है, लेटर, इसके ऊपर आपने क्या प्लेस कर दिया, एरो हेड। ए आपके पास एक लेटर है, एरो उसके अंदर प्लेस कर दिया। वी है, एक लेटर है, उसके ऊपर आपने एरो हेड प्लेस कर दिया। तो ये राइटिंग में, हैंड राइटिंग में हम ये यूज करते हैं। तो यहां पे याद रखिएगा कि we wish to refer only the magnitude of a vector, we use light face. कि अगर आपने सिर्फ मैग्नीट्यूड शो करना हो वेक्टर का राइटिंग में, तो आपने सिर्फ लाइट फेस लेटर यूज करने हैं, बोल्ड फेस लेटर यूज नहीं करना है। मैं समराइज कर दूं कि वेक्टर को रिप्रेजेंट किया जाता है दो तरह से राइटिंग में, एक कंप्यूटर राइटिंग यानी कि बुक्स के अंदर, और एक हैंड राइटिंग जो कि आप अपने पेपर पे लिखते हो। तो वेक्टर बुक राइटिंग में आपके पास बोल्ड फेस यूज होता है और हैंड राइटिंग में लाइट फेस लेटर होगा, लेकिन उसके ऊपर क्या डाल देना है आपने, एरो हेड। जबकि उसका मैग्नीट्यूड अगर आपने फाइंड आउट करना हो तो आपको सिर्फ क्या चाहिए, लाइट फेस चाहिए, उसके ऊपर कोई भी आपको एरो हेड डालने की जरूरत नहीं है, उसको बोल्ड करने की जरूरत नहीं है। इसी तरह ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है कि अगर आपने एक ग्राफ बनाना है, उसमें वेक्टर को शो करना है, तो उसमें भी दो चीजें आपको चाहिए होंगी according to definition, magnitude and direction. तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपने एक लाइन सेगमेंट प्लॉट करना है, ठीक है जी। ये लाइन सेगमेंट है आपके पास और ये आगे क्या है, एरो हेड आपने प्लेस कर दिया।
ये आपके पास लाइन सेगमेंट और ये क्या है, एरो हेड है। तो ये लाइन सेगमेंट बेसिकली आपके पास क्या शो करेगा, magnitude according to the scale, और एरो हेड क्या शो करेगा, डायरेक्शन। तो इसकी डायरेक्शन किस जानिब है आपके पास, यानी कि एक ऑब्जेक्ट मैग्नीट्यूड कवर कर रहा है किस डायरेक्शन में, राइट साइड पे। तो इस तरह आप ग्राफ पे इसको प्लॉट कर सकते हैं। तो जो लेंथ है आपके पास लाइन सेगमेंट की, वो आपने क्या लेनी है, अकॉर्डिंग टू चूजन स्केल लेनी है, ठीक है। तो उसके बाद आ जाता है आपके पास एक और एग्जाम्पल कि देखें 65 न्यूटन डाउन, आपने एक फोर्स लगाई है, ग्रेविटेशनल फोर्स, और वो डाउन है। तो 65 क्या शो करेगा, मैग्नीट्यूड, न्यूटन क्या शो करेगा, यूनिट, और डाउन क्या शो करेगा, डायरेक्शन। इसी तरह ग्राफिकली ये लाइन क्या शो की जाएगी, मैग्नीट्यूड, और ये एरो हेड क्या शो करेगा, डायरेक्शन। राइटिंग में आप देख सकते हैं कि लाइट फेस लेटर है और उसके ऊपर हमने क्या प्लॉट कर दिया है, एरो हेड, ठीक है। यानी कि आपने हमेशा वेक्टर जो है वो कुछ यूं राइट करना है कि ये आपके पास लाइट फेस एफ है, ये मैग्नीट्यूड है, आपने इस मैग्नीट्यूड को वेक्टर बनाना है, तो इसके ऊपर सिंपली आप क्या पुट कर दोगे, एरो हेड पुट कर दोगे। मैग्नीट्यूड को राइट करने का एक और तरीका भी होता है, वो कुछ यूं होता है कि आप फॉर एग्जांपल ये एफ है, आपने जल्दी में इसके ऊपर एरो हेड डाल दिया। अब बजाय इसको रिमूव करने के आप क्या करें, इसके लेफ्ट साइड और राइट साइड पे मॉड का सिंबल बना दें, तो ये बेसिकली क्या बन जाएगा, मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि इन वेक्टर्स के लिए रिप्रेजेंट करने के लिए हमें कुछ फ्रेम ऑफ रेफरेंस चाहिए होते हैं, ठीक है। वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस जो है वन डायमेंशन भी हो सकता है, टू डायमेंशन भी हो सकता है, थ्री डायमेंशन भी हो सकता है, ठीक है। तो इसका अगर मैं आपको ग्राफिकली व्यू दिखाऊं तो ये देखें, ये थ्री डायमेंशन में आपके पास एक ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है, तो इसके कितने वेक्टर्स से शो किया जाएगा, थ्री वेक्टर्स से। ये देखें तो ये येलो वेक्टर नजर आ रहा है, रेड वेक्टर, और ये ये थ्री डायमेंशन प्लेन है। टू डायमेंशन में टू वेक्टर के साइन चाहिए होते हैं, वन डायमेंशन में सिर्फ हमें एक साइन चाहिए होता है। ये हम अपने नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे, जिसमें हम बताएंगे रेक्टेंगुलर कोऑर्डिनेट सिस्टम के बारे में, जिसमें टू डायमेंशन डिस्कस की जाएगी, थ्री डायमेंशन डिस्कस की जाएगी। Thank you so much. फ़ी अमान अल्लाह।